नमस्कार, मेरा नाम आलोक है। आप देख रहे हैं बिहार के सबसे बड़े YouTube news channel live cities को। कल तीन फरवरी को जन आकांक्षा रैली होनी है। ऐतिहासिक Gandhi Maidan में इस वक्त हम खड़े हैं और ये तस्वीरें आप देखिए, Gandhi Maidan से हम आपको सीधे दिखा रहे हैं किस तरीके से भव्यता से मंच तैयार किया गया है। अभी भी कारीगर जो हैं वो जुटे हुए हैं काम करने के लिए। साथ साथ जो साउंड बॉक्सेस हैं उनको बड़े अच्छे तरीके से लगा दिया गया है ताकि दूर तक आवाज़ जा सके। आप दूर तक तस्वीर देख रहे होंगे, दूर तक साउंड बॉक्सेस लगा दिए गए हैं। साथ साथ एलईडी स्क्रीन्स भी लगा दिए गए हैं, जिस तरीके से इस वक्त आप तस्वीरें अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे। और किस तरीके से अभी सुबह हो या शाम हो, दिन रात यहाँ पर जो मजदूर है वो काम कर रहे हैं, जो मंच बनाते हैं वो मंच बना रहे हैं। तैयारियाँ पूरी भव्यता से की जा रही हैं। आप तस्वीरें देखिए, एक मुख्य मंच है, उसके बगल में एक और मंच है ताकि जितने वीवीआईपी गेस्ट हैं वो उस पर बैठ सकें। साथ साथ लोगों के बैठने के लिए कुर्सियाँ भी मंगाई गई हैं। आप तस्वीरें देखिए किस तरीके से बहुत दूर तक, जहाँ तक आपकी नज़रें जाएंगी इस Gandhi Maidan में, वहाँ तक कुर्सियाँ बिछा दी गई हैं ताकि जो लोग दूर से आएंगे वो उस पर बैठ सकें और Rahul Gandhi को सुन सकें। बताया तो ये जा रहा है कि महागठबंधन के सभी नेता यहाँ पर मौजूद रहेंगे, इस मंच पर मौजूद रहेंगे। SharadYadav के आने की उम्मीद है, जीतन राम मांझी के आने की उम्मीद है, TejashwiYadav की भी आने की उम्मीद है। सभी बड़े नेता यहाँ पर मौजूद रहेंगे। Rahul Gandhi की कल जनाकांक्षा रैली होनी है। कल के दिन से ही वो हुंकार भरेंगे 2019 लोकसभा चुनाव को लेकर के। तैयारियां जो हैं वो पूरी कर ली जा चुकी हैं, अंतिम चरम सीमा पर है। आप तस्वीरें देखिए, एक बार फिर से मैं दिखा रहा हूं आपको किस तरीके से यहाँ लोगों के जो बैठने का जो क्रम है वो मंच से करीबन 50 मीटर की दूरी पर है। पचास मीटर की दूरी पर है। 50 मीटर के नज़दीक से वो अपने नेता Rahul Gandhi को देख सकेंगे जब वो इस मंच पर होंगे। तस्वीरें आप एक बार फिर से देखिए, वो मुख्य मंच है किस तरीके से ऊपर पंजा जो है कांग्रेस का निशान वो लहलहा रहा है। जन आकांक्षा रैली मंच के नीचे भव्यता से लिख दिया गया है, जन आकांक्षा रैली है कल तीन फरवरी को। पोस्टरों से भी पाट दिया गया है पूरा पटना और जो तैयारियां हैं वो पूरी कर ली गई है। इस वक्त Gandhi Maidan में सन्नाटा पसरा हुआ है क्योंकि एसपीजी की टीम ने इस Gandhi Maidan को अपने हवाले ले लिया है। अब वो यहाँ पर आई थी, निरीक्षण भी किया था, आज प्रेस वार्ता भी होगा। उसके बाद क्या कुछ निकल के आएगा, कौन-कौन से नेता कल शामिल होंगे उसमें पता चलेगा हमें, उससे भी हम आपको रूबरू कराएंगे। लेकिन सुबह सुबह की तस्वीरें सबसे पहले हम आप तक पहुंचा रहे हैं। कल रात भर यहाँ पर काम चला है। काम करने के बाद अभी तक जो काम है लगभग लगभग पूरा कर लिया जा चुका है और जो बचा हुआ काम है वो अपने अंतिम चरम में है। देखिए अभी भी जो कारपेट बिछाने का काम है, जो जितने मजदूर हैं, जो जितने काम करने वाले लोग हैं वो अभी भी काम कर रहे हैं। अंतिम दौर में है कामों का सिलसिला। और जब Rahul Gandhi यहाँ मंच पर आएंगे तो इस मंच से क्या कुछ कहेंगे वो सबकी निगाहें उस पर टिकी हुई हैं। जितने कांग्रेसी कार्यकर्ता हैं उसमें क्या जान फूकेंगे, क्या जोश फूकेंगे। जिस तरीके से तीन राज्यों में जीत हुई है, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में, उसके बाद से आ, लोगों में और उत्साह है कि Rahul Gandhi यहाँ पर आके क्या कह सकते हैं। क्या किसानों की कर्ज माफ़ी को लेकर के कुछ ऐलान कर सकते हैं, या फिर आ, बिहार को जो स्पेशल स्टेटस अब तक नहीं मिला है उस मुद्दे को उठा सकते हैं। कल बजट पेश हुआ है, बजट पेश के दौरान छः हज़ार रुपये किसानों को दिया गया है। कल Rahul Gandhi ने इस पर भी बातचीत करते हुए प्रेस वालों से कहा था कि सत्रह रुपये प्रतिदिन किसान को देना ये मजाक नहीं तो और क्या है। इसके अलावा भी और क्या कुछ कहेंगे मंच से वो तो हम आपको सुनवाएंगे ही। Live Cities के साथ आप बने रहें, तस्वीरें देखते रहें। एलईडी स्क्रीन्स भी दूर तक लगा दी गई हैं ताकि लोग जो दूर में बैठे हों वह एलईडी स्क्रीन से देख सकें अपने नेता को, साथ साथ उन्हें सुन सकें। आने वाले दिनों में आ, क्या कुछ निकल के आता है उससे हम आपको रूबरू रखेंगे। साथ साथ हम आपको डिटेल से दिखा दें, Stage पर भी एलईडी स्क्रीन लगा जा चुका है, क्योंकि जो पीछे से जन आकांक्षा रैली होती है उसकी तस्वीर वहां पर दिखाया जाए। जो कांग्रेस की तरफ से कुछ जितने काम किए गए थे, 2014 की बात हो या 2009 की बात हो, उस वक्त तक जो काम किए गए थे उसके बारे में बताया जाए। और आने वाले दिनों में आ, क्या कुछ उनका मिशन है 2019 को लेकर के, क्या कुछ वो जनता से वादे करेंगे, वो डिजिटली वे में उसे वहाँ पर भव्यता से दिखाया जाएगा। एलईडी स्क्रीन को आप देख रहे होंगे Stage पर भी लगा हुआ है। साथ साथ एलईडी स्क्रीन चारों ओर कम से कम 10 एलईडी स्क्रीन पब्लिक के बीच में लगा दी गई हैं ताकि वो वहां से भी दूर से अगर Rahul Gandhi ना दिख रहे हों किन्हीं व्यक्ति को, क्योंकि बहुत से बुजुर्ग लोग भी आएंगे तो उन लोगों को भी एलईडी स्क्रीन से Rahul Gandhi दिख सकें। क्या वो कह रहे हैं वो तो वो स्पीकर साउंड से सुन ही लेंगे, उसकी भी व्यवस्था कर दी गई है। आप ये तस्वीरें देखिए कितने हैवी हैवी जो मशीन्स हैं उससे लाई गई है, दिल्ली से मंगवाई गई है ये मशीन्स। कितनी हाई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है इस रैली को करने के लिए। साथ साथ ये बताया गया है कि German Technology का इस्तेमाल किया गया है मंच को बनाने के लिए। आप तस्वीरें खुद देख रहे होंगे भव्यता से कितनी मंच को तैयार कर दिया गया है। ये सुबह सुबह ग्राउंड रिपोर्ट हम आपको दिखा रहे हैं पटना के ऐतिहासिक Gandhi Maidan से। कल जब Rahul Gandhi आएंगे तो बताया जा रहा है सुबह छः बजे से ही डाक बंगला से लेकर Gandhi Maidan तक कोई गाड़ियां नहीं चलेंगी जब तक रैली खत्म ना कर दी जाए। यातायात के भी जो इंतज़ाम है वो अच्छे कर दिए गए हैं, उसके लिए प्लान बना लिया गया है, सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम है। एसपीजी की टीम ने भी Gandhi Maidan को पूरी तरह से कवर कर लिया है। लोगों को थोड़ी परेशानियां हो रही हैं क्योंकि जो लोग सुबह में Gandhi Maidan आते थे मॉर्निंग वॉक करने वो नहीं आ सकते हैं, लेकिन रैली के दृष्टिकोण से कल सुबह से ही द्वार खोल दिए जाएंगे। सभी लोग को निमंत्रण दिया जा रहा है, चारों ओर वैन्स चल रहे हैं, जन आकांक्षा रैली का प्रचार किया जा रहा है, Rahul Gandhi आ रहे हैं इसके बारे में बताया जा रहा है लोगों को। आने वाले दिनों में आ, क्या कुछ और तैयारियां होंगी, शाम जब ढलेगा तो जब लाइट्स जला दी जाएंगी उन तस्वीरों से भी आपको रूबरू रखेंगे। जब तक आप Live Cities के साथ बने रहें। हमारे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ साथ विस्तार से खबरें पढ़ने के लिए live cities dot in पर ज़रूर जाएँ। धन्यवाद।